नव क्लासेस में आपको स्वागत है आज मैं आपको सिखाऊंगी कुछ math की tricks nowadays मैं आपको math tricks, tips और बहुत साइज tricks सिखाने वाली हूँ अलग-लग subject matters की तो आज हम सिखेंगे square की trick square की trick square कैसे निकालते हैं, square root कैसे निकालते हैं फिर मैं सिखाऊंगे आपको क्यूब रूट कैसे निकालते हैं, क्यूब कैसे निकालते हैं, इन सब की quick tricks तिखाऊंगी, तो आज तो हमारी बारी है square trick की, अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है, तो please subscribe कीजिए और उसके साथ एक bell है, उसे जरूँ क्लिक कीजिए, ताकि आपक सबसे पहले हम पीछे से शुरूँ होंगे, एक लेके, फिर दूसरे बाके जो बचेंगे, उन digits को लेंगे, पहले सारी square root याद होने चाहिए, थोड़े बहुत, जैसे की 2 से लेकर 20 तक तो याद होने चाहिए, तो हम simple सा दे देते है, 73 का निकालना है, तो पहले 3 का square, फिर 7 का square, यह कर लेंगे, 3 का square क्या होता है, 9, इसको हम लिखेंगे, 0, 9, 7 का square क्या होता है, 49, ठीक है, अब, then, उसके बाद क्या आएगा, अब देखो ध्यान से, आपको क्या करना है, 3 और 7 है न, तो square है, तो इसलिए, 2 into 7 multiplied by 3, यह जितना भी आएगा, हमारा कितना आता है, यह, 42, 42 को अपने इस बीच में लिख ले रहा है, एक डिजिट को छोड़ने के बाद बीच में लिख ले रहा है, अब इसको एड़ करेंगे, यह quick tricks है, 9, 2, 3, 5, ठीक है, तो हमारा 73 का square क्या आ गया, 5, 3, 2, 9, यह हमारा answer हो गया, अब हम एक और example ले लेते हैं, example हमने एक लिया, अब दूसरा example ले रहे हैं, 64 का square करना है हमने, तो मैंने पीछे से एक डिजिट लेना है पहले, 4, 5, 6, इनका square कर लेंगे, ठीक है, 4 का square क्या होता है, 16, अगर सिंगल आता है, जैसे कि 3 का square, 9 होता है, तो उसके आगे हमने 0 लगाई थी, यह 16 हमने ऐसे लिखा, 6 का square क्या होता है, 36, अब देखो ध्यान से, हमने क्या करना ह है, then, 2 को multiply किया 6 से, multiply किया 4 से, वो जितना भी आएगा हमने, बीच में प्लस कर देना है, ठीक है, तो क्या आएगा, 48, हमने यहाँ पर प्लस कर देना है, 6, 9, 0, 4, हमारा answer आया, 64 का square कितना होता है, is equal to, इतना, ठीक है, थोड़ी बढ़ी ले लेते हैं इस पार, तो लेंगे ठीक है, इमका square कितना होता है, 3 का होता है, 0, 9, 14 का होता है, 1, 9, 6, ठीक है, अब क्या करेंगे, then, हमारा rule क्या कहता है, हमारा कहता है, rule, 2 को multiply करेंगे किस से, देखो, 3 से और फिर जो बचा उसके बाद, 14 से, ठीक है, इन दोनों से multiply करके, जो भी आएगा, बीच में हम प्लस कर देंगे, 84 आएगा, तो हमने यहाँ पर इसमें add कर देना है, तो answer क्या आया, यह आगया हमारा square, 143 का square, इसको आप practice कीजिए, यह definitely work करता है, इसके इलावा कुछ exceptional pieces होते हैं, वो होते हैं, अगर last में 5 हो किसी के तो, देखें, अब हम करते हैं, square की treat, अगर यहाँ पर square करना है, हमें, 35 का square कैसे होगा, उसके लिए आपके trick यह है, कि सबसे पहले आप जो last में legit है, 5 का square कर लीजिए, first step है, last वाला, 5 का square कर लीजिए, कितना होता है, 25, और फिर 3 का, कैसे करना है, 3 को, 3 से 1 ज्यादा क्या होता है, 3 को multiply करना है, 4 से, ठीक है, हमने पहले इसका लि add करना है, 3 में, तो 3 multiplied by 4, यह कितना होगा, 12, और यहाँ पर 12 लिख लेंगे, ठीक है, ऐसे लिखेंगे इसको, तो हमारा के आदे का, 1, 2, 2, 5, 35 का square होगा, 1, 2, 2, 5, ठीक है, यह हमें दो step समझ में आ गए, इस last होले डिजिए का square करना है, 3 से 1 ज्यादा क्या होता है, 4, 3 को 4 से मलचिताय करना है, next trick समझते हैं, next example लेते हैं, हम इसको quick कैसे कर सकते हैं, वो सिखा रही हूँ, देखो, पहले 5 का square यहाँ पर लिख लेंगे, 5 का square, और 2 का क्या होगा, 2 को multiply करेंगे, 3 से, ठीक है, यह कितना आया, 6, 5 का square कितना आया, 25, तो 6, 25 आंसर हो गया, I hope आपको सम जा रही हो गई, 45 का कैसे करेंगे, 5 का square, दिखेंगे यहाँ पर, और 4 का, 4 multiplied by क्या हो जगा, 5, कितना हुआ, 20, 25, यह हमारा आंसर आ गया, 45 का square का, एक और example लेते हैं, 65 का square, कैसे करेंगे, 5 का square, 6 को किसे multiply करेंगे, 6 प्लस 1, 7 से, ठीक है, तो आंसर क्या आया, 42, 25, कुईक आंसर आ रहे हैं, बिल्कुल, फर्ट आप फर्ट, जल्दी से, अब 55 का square भी कर लेते हैं, 5 को किसे multiply करेंगे, 6 से, और 5 का square लेंगे, 30, 25, कुईक आंसर आ रहे हैं, जल्दी जल्दी, अब एक बड़ी value ले लेते हैं, 125 का square निकालन हैं हमें, तो 5 का square लिखेंगे यहाँ पर, और 12 को किसे multiply करेंगे, 13 से, ठीक है, तो यह कितना है, 156, 25, 125 का square, quickly हमने answer निकाला, ठीक है, फोप आपको यह trick अच्छी लग रही होगी, 85 का square, 8 को multiply करेंगे, 9 से, 5 का square, तो दिखिए quick का answer कैसे निकालेंगे, 72, 25, तो यह हमारा 85 का square हुआ, और प्लीज इस trick को आप practice कीजिए, मैंने last में 5 होता है, तब quick trick सिखा दी, और normal bucket results की भी quick trick सिखा दी, last में rewind कर लेते हैं, 73 का square अगर निकाला है, other tricks के लिए, तो 3 का square निकालेंगे, और 7 का square निकालेंगे, ठीक है, और इसके अंदर क्या 2 multiplied by 7 multiplied by 3, ऐसे ही करेंगे, अगर बड़ी digit है, तो दीजिए, 3 का square निकालेंगे, 14 का square निकालेंगे, फिर उसके बाद कैसे करेंगे, 2 multiplied by 14 multiplied by 3, जो भी होगा, यहाँ एक digit छोड़ कर last में से, यहाँ पर लिख देंगे और add कर देंगे, तो यह हमारा square निकाल आएगा, ठीक है Hope आपको आज का lecture अच्छा लगा होगा, next मैं आपको सिखाऊंगी square root की tricks, keep watching now classes, like करें, subscribe करें, अगर आपने अभी तक subscribe नहीं किया है, तो मेरी वीडियो अपने friends के साथ भी share कीजिए, ताकि वो भी now classes का part बन सकें और नई-नई tricks easily सीख सकें, thank you